रातिव नमस्कार मैं मुकेश कुमार बस्वा तैसिल से आर्टिशन एक्रो के द्वारा और आज ये किसान के यहां आए हैं जिनके अपने पौदे लगवाए हैं उनका थोड़ा सा रुख बताऊंगा कि किस तरीके से किसान का रुख है बास के योजना के पृति उनसे आओ ब पौदे ग्रो कर रहे हैं हम इनके खेट पे हैं और इनसे पूछेंगे कि आपने बास के पौदे किसी की कहने पर लगवाए या आपको योजना अच्छी लगी इसके बारे में रोसन जी बताएंगे रोसन जी बताइए थोड़ा सा आपने ये पौदे किते दिन पहले फोदा है नहीं जो बहुत ही अच्छा ये जी इसे घ्रू कर रहा है तीन मेने पहले इनोने बास लगवाए लगवाय थे कितने पॉदे लगवाय थे रोसन जी सो पवय थो योजना आपको कैसी लगी है बहत अची योजना लगी आपन सतन पोदे यो लगवाय है सो पोदे यह लगवाएं जी फिर हमें आगे कुछ साइट से देखने के लिए पंचायत के कुछ कारे लग रहा है उनसे जान कर ली अब आगे हमारे दो विगा में लगवाने का विचार है तो आप इस दो विगा के यह पूरे प्लांट इसमें पूरे प्लांट करवाना चाहरे हो है यह आगे प्लान कर रहा है कि इनको योजना अच्छी लगी है बता रहे है कि मैंने नेट पर सर्च किया सारी चीजे देखी और इतनी अच्छी इंकम है तो क्यों ना और लगाए जाए तो इनके प्रती माला यह खुदी एक तरीके से यह हुए कि मुझे और पोदे लगाने यह आपको बहुत अच्छी इंकम देंगे यह आपको बताया होगा कि आपको यह आपके सो पोदे कितनी इंकम देंगे बिल्कुल 5-7 लाग रुपे तक इंकम देंगे यह आपको यह नजारा दिखाऊंगा कि जैसे यह सूट निकल रहे हैं आज यह पहला सूट निकलना स्टार्ट हुआ है तो आगे ऐसे एक पोदे में से लगबग 10-15-10-15 हर साल नए सूट निकलेंगे जिनके बास तैयार होंगे और वह हर साल कटाई होगी पहली बार चार स करता न्था है ऐसके बाद में हर साल इसकी जबरदस्त कटाई रहेगी हर साल कि हर वार खिषचों को इसकी बार बार इंकम आती रहीगा हार साल एक पिषजा अपने लगबग सो या 100-15 रुपे से कमका नहीं जाता है तो इस तरीके सेब्सक्रित कि सल्ऴू आए रहेगी